हाँ चलो रप्या अब अब कि अट हट मुखे की बेना हाँ हाँ चलो चली गई वापिस आ गई या भागना है यार कुष्टिन करनी है अब यार यह चाहते क्यों नहीं है और आप दिख रहें के भी है तो लास विडिम आपको याद होगा कि मैंने ती मैजिक ट्रिप से खाई थी अगर आपने वह वीडियो अभी तक नहीं देखा तो लेंक इस अगर डिस्क्रिप्शन तो आपको कौन से कौन से सुपर हेरो पसं चीज बनाने वाले खाने वाली भी बनाने वालि और वो है سपाइडर मैं का वेर शूटर ऑ और नब शूह पधिरा को जो दिखा यह वो सभ्सेप्शे पहले पीपर की शीट लें गले और और स्केल लेकर और पैसल और स्केल लेकर सबसे पहले हम एक 12 सेंटीमेटरी मार्किंग पेपर पर एकदब स्प्रेड लाइन बना कर देंगे तो फिर अब हम में 10 सेंटीमेटरी मार्किंग करेंगे अब हम 10 cm की मार्किंग पर यहाँ पर एक 2 cm का gap 2 से 3 cm का gap रख देंगे मैं 3 cm का gap रख रहा हूँ मैंने ऐसे करके एक लाइन बना ली है अब हम 9 cm तक का एक ऐसे और संटर और संटर लाइन बनाएगे और उसके बाद इस horizontal लाइन को हम 1 cm डाइगनल वी में लाइन बना देंगे और जितनी भी space बचती है उतने में हम एक और लाइन बना देंगे कुछ ऐसे अब हम इस end से इस तक यहां तक हम एक कर्फ लाइन बनाएगे लेकिन कर्फ लाइन को हम बनाते है तब हमें एक सेंटीमेटर की गैप रखकर नीचे की तरफ एक सेंटीमेटर की गैप रखनी है और उस लाइन पर हमें जोड़ना है तो फिर जैसे कि अब देख रहें के हमने यह बना दिया है अब यह जो लाइन थी 12 सेंटीमेटर की हम उसको ऐसे करके फूल्ड कर देंगे एक्जेक्ट हमें 12 सेंटीमेटर की लाइन पर ही फूल्ड करना है क्योंकि अब इसको हम सिजर से कट करने वाले हैं तो फिर हमने पेपर का यह पीस कट कर लिया है अब हम इसको एक टेंप्रेट के तरह पे यूज करेंगे यह कार्ट बोर्ड पर हम पहले ग्लू से चिपकाएंगे पर यह ऑप्शनल है ग्लू से आपको चिपका नहों तो चिपका सकते हैं और नहीं भी चिपका सकते हैं मैं इस बार नहीं चिपका रहा हूँ तो फिर जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने पीज कट कर लिया है और मैंने इस वाले कार्डोर के बज़ाए दूसरा कार्डोर लिया है जो एक्टब फ्लैक्से वाले ताकि वो ऐसे बंद हो सके ऐसे कर तें और इसको और ज्यादा कर देंगे तो आराम से हो सकता है अब इसके बाद हम कुछ और पीशेश बनाएंगे जो हूंगे Spider के Arms और Spider के लेग्स भी बोल सकते Spider के Arms और लेग्स अब बनाएंगे खो जो अरुआ इसके साथ हम कल्र भी करती है और इसके बाद हम काट्रेड़् भी हम कारड्बोर से बना देंगे और एक एडिशनल पीज भी चिपका कर उसको भी हम कलर कर देंगे और वेब काट्रेज पर हम एक रवर बैंड भी लगा देंगे तो फिर मैंने यहां पर बिल्कुरू भी अब लगा दिया है अब हम इसे ऐसे करकर पहन सकते हैं अब यह मैंने यहां पर यह लगाया इसको हम यहां पर ऐसे करके डाइए और फिर जब मैं यहां से रिलीस करोंगा इसे यह ऐसे शूट होता है ऐसे करके यह शूट होता है तो फिर हमने वैप शूटर बना दिया है आल्मोस्ट क्यूंकि अब हमें बनाना है स्कट्रिगर तो उसके लिए मैं कार्बोर ले रहा हूं और मैं कार्बोर से ऐसे एक लाम स्क्रिप कट कर रहा हूं अब इसके बाद हम इसको कुछ ऐसा शेप देंगे अब हम इसको कट कर लेंगे हम इसके लिए 순ब में स्क्रिप ऑद्लॉट स्क्ट्र इसके बेंगे घु만 आपभे नबल औ, ऑ और यासे इस दो पूल कर दिया है जाने बगी आरांगे बेंदो और इस को हम लापर चुका दिंगे मैंने इसको जुका दिया जुका दिया है और इसको फोरजी देप लगा कर बहुजे अधर स्ट्रेंट देते हैं अब मैंने का दिया है अब हम इस कार्पूर का एक ऐसा पीस लेंगे और इसको हम कट कर देंगे को ये कट करनेंगे लिए को जुके से नहीं ये कर देंगें क्ट करनेंगेंगे अब हमने इसको फूर्ट कर दिया है अब हम इसको यहां पर चिपते हैंगे पर उसके अबने एक बेरल बना लेगे इसको एकदम राउन शेप में हमें इसे करके फोल्ड करकर बैरल बना लेनी है और उसके बाद हमको सब्सक्राइब करकर इसको बैरल को चिपका देना है तो बैरल हमारे जड़ी है अब इसको हम यहां पर चिपकाएंगे यह बाद हैущarea चाह कर दोत्का उड़ी नताएंगे अब यह हमने चप्पीस कट किया था उसको हम चिपकाएंगे तो फिर जसके अब देख पा रहा है कि मैंने ट्रीगर लगा दिया है और यहां पर मैंने एडिश्टी इस भी लगा दिया है जो जो ऐसे करपे रूकेगा हमारी बुलेट को आगे जाने से और फिर जब हम इसको इसे नीचे करेंगे ऐसे करकर तब यह शूट होगा तो आईए इसके कुछ क्लिप्स देखते हैं जब करेंगे मैं जब का खुछ करेंगे जब हम एगाओेंगें तो आईए जब करू दो आईए जब हम एगा है जब करेंगें तो फिर कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो, आज की वीडियो में हमने ये स्पाइडर मैं का वेड़ शूटर बनाया, वो भी फंक्शनल, तो फिर आपको अगर आज की वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक कीजिए, शेड़ कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को के भी है